नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org नई सुभा कुकिंग फ्रिटोरियल्स में खुश्याम दीत मैं हूँ प्रिजा हुसेन और हमारा आज का टॉपिक है रेसिपी आफ जिंजर चिकन जिंजर चिकन बनाने के अज़्जा बोनलेस चिकन एक किलो कुकिंग ओईल हाफ कप चौप जिंजर 3 टेबिल स्पून हरी मिर्शे मोटी वाली 6-8 अधद सिरका 1 थर्ड कब धरी एक पाउ कुतीवी काली मिर्शे हाफ टी स्पून कुतीवी लाल मिर्शे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून नमक हस्बिस आइका कार्णिश करने के लिए बारी कटी हुई अद्रक और धनिया सबसे पहले आप एक कुकिंग पैन में हाफ कप कुकिंग ओयल शामिल करें जब कुकिंग ओयल हलका सा गरम हो जाए तो आप इसमें एक किलो पोनलेस चिकन शामिल करें और फ्राइ करें याद रहे कि चूले की आँच बहुत तेज नहीं होगी मीडियम या मीडियम से थोड़ी कम फ्लेम पे हम चिकन को फ्राइ करेंगे और तब तक फ्राइ करेंगे जब तक चिकन का अपना पानी खुश्क हो जाए जब चिकन का अपना पानी खुश्क हो जाए तो हम इसमें 3 टेबिल स्पून चॉप्ट अद्रक 6-8 हरी मिर्चे जूलियन कटी हुई 1.5 टी स्पून कुटीवी काली मिर्चे 1.5 टी स्पून कुटीवी लाल मिर्चे 1.5 टी स्पून हल्दी और हजब जाइका नमक शामिल करके चिकन को स्टर फ्राइ करेंगे जब मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसमें 1 थर्ड कप सिर्का शामिल करेंगे और उस वक्त तक चिकन को फ्राइ करेंगे जब तक सिर्का खुश्क हो जाए जब सिर्का खुश्क हो जाए तो हम इसमें एक पाव दही में थोड़ा सा पानी शामिल करके शामिल कर देंगे और पैन को कवर करके और चूले की आँच को हलका करके चिकन को गलने के लिए छोड़ देंगे जब हमारी चिकन गल जाए और फिर भी उसमें इजाफी पानी होगा तो हम उसे भून के ड्राइ कर लेंगे चिकन भून के ड्राइ करने के बाद हम इस पे धनिया और बारी कटी हुई अद्रक से कार्णिश करेंगे और मज़ेदार सी चिंजर चिकन सर्फ करेंगे यह थी हमारी आज की रेसिपी चिंजर शिकन मिलते हैं आप से नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज यह मालमाती मवाद नई सुभा की जानिट से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए